तो Exams with MS की एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम करेंगे दोस्तों ढलवा लोहा, पिटवा लोहा और इस्पात यानी कि स्टील के बारे में कुछ जानकारी आपको देंगे। और दोस्तों टेंथ की केमिस्ट्री और ट्वेल्थ की केमिस्ट्री दोनों में कॉमन Topic रहता है ढलवा लोहा, पिटवा लोहा और स्टील यानी कि इस्पात। दोस्तों होता क्या है कि ये तीनों एक प्रकार के आयरन हैं, लेकिन इनमें कुछ डिफरेंस होते हैं। तो इनका तुलनात्मक विवरण यहाँ पे दिया गया हुआ है कि क्या-क्या अंतर होते हैं और क्या-क्या इनके गुण होते हैं। दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं ढलवा लोहा और पिटवा लोहा पर, इनके यूज़ पूछे जाते हैं, ढलवा लोहा को पिटवा लोहा में कैसे कन्वर्ट करेंगे और स्टील क्या है, इसके गुण क्या हैं और इनमें क्या अंतर है, इस पर आधारित क्वेश्चंस आते हैं। ये वीडियो आपको एक आइडिया देगा, ये वीडियो आपको एक, अ, सेंस देगा इन सब के बारे में कि क्या डिफरेंस होते हैं, तो आप इसके बारे में लिख पाओगे। और ज़्यादा इनके बारे में जानकारी, जानकारी पाने के लिए आप अपने बुक्स को देख सकते हो, उनको पढ़ सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो ढलवा लोहा, पिटवा लोहा और इस्पात के बारे में। तो दोस्तों कार्बन की मात्रा सबसे बड़ा अंतर होती है। ढलवा लोहा में दोस्तों जो कार्बन की मात्रा होती है वो 2.5 से 5% तक होती है। पिटवा लोहा में कार्बन की जो मात्रा होती है वो 0.12 से 0.25% तक होती है, यानी कि कार्बन की मात्रा ज़्यादा होगी तो लोहा मजबूत नहीं होगा, लेकिन अगर कार्बन की मात्रा कम है तो लोहा फिर ठीक होगा। ऐसा है क्योंकि पिटवा लोहा है जो उसको पीटा जाता है, उससे कई तरह के उपकरण बनाए जा सकते हैं, लेकिन जो ढलवा लोहा होता है उससे केवल उसके जो उपकरण होते हैं वो ढाले जाते हैं, उनको पीटा नहीं जा सकता। इसी के लिए उसका नाम है ढलवा लोहा और इसका नाम होता है पिटवा लोहा। इस्पात यानी कि स्टील में जो कार्बन का परसेंट होता है वो पॉइंट फाइव से वन पॉइंट फाइव परसेंट तक होता है। मैग्नीज की मात्रा भी थोड़ी थोड़ी होती है। कितनी कितनी होती है मैग्नीज की मात्रा? दोस्तों मैग्नीज की मात्रा ढलवा लोहा में होती है point three percent, zero point three percent, और पिटवा लोहा में जो, अ, मैग्नीज की मात्रा होती है वो होती है ज़ीरो पॉइंट वन फोर परसेंट, और स्टील में भी जो मैग्नीज की मात्रा होती है वो होती है ज़ीरो पॉइंट वन फोर परसेंट। इसके बाद सिलिकॉन की मात्रा जो होती है, सिलिकॉन की जो मात्रा होती है वो होती है ढलवा लोहा में ज़ीरो दशमलव दो से एक दशमलव ज़ीरो सात परसेंट तक, पिटवा लोहा में ज़ीरो दशमलव वन फोर से ज़ीरो दशमलव थ्री थ्री परसेंट तक होती है। दोस्तों अब गलनांक में क्या अंतर है? गलनांक में भी फ़र्क पड़ेगा, जब इनकी मजबूती में फ़र्क है, जब इनके स्ट्रक्चर में फ़र्क है, एक को ढाला जा सकता है, दूसरे को पीटा जा सकता है, और तीसरा जो स्टील होती है वो अलग ही उसके गुण होते हैं। तो फिर इनके गलनांक को यानी कि मेल्टिंग पॉइंट, जिस टेम्परेचर पे ये गलेंगे उनमें भी अंतर है, साफ साफ सी बात है। तो दोस्तों ढलवा लोहा का जो गलनांक होता है वो होता है 200 डिग्री सेल्सियस। पिटवा लोहा का गलनांक बहुत ज़्यादा बढ़ गया, ये हो गया जाकर आपका 1500 डिग्री सेल्सियस। और जो स्टील है, स्टील बहुत ही भयंकर रूप से मजबूत होती है, और स्टील का जो गलनांक होता है, जो मेल्टिंग पॉइंट होता है, जिस टेम्परेचर पे ये गलेगी वो होता है 1300 से 1400 डिग्री सेल्सियस तक, काफ़ी ज़्यादा इसका गलनांक होता है। अब दोस्तों बात करते हैं भंगुरता यानी कि ब्रिटलनेस की। तो आसानी से टूट जाता है, जो ढलवा लोहा होता है वो आसानी से टूट जाता है, तो भंगुरता पाई जाती है। भंगुर वो पदार्थ होते हैं जिन पर अगर हम आघात करेंगे, जिन पर हम प्रेशर डालेंगे या चोट करेंगे उन पर, तो वो आराम से टूट जाएगी। लेकिन जो पिटवा लोहा होता है वो भंगुर नहीं होता, वो आसानी से नहीं टूटता। इसी तरह से स्टील भी हो, स्टील में भंगुरता पाई जाती है। आप देखते होंगे कि स्टील के जो बर्तन होते हैं वो टूट जाते हैं आसानी से, अगर उन पर अच्छी मार लगाई जाए तो वो वो भी टूट जाता है। तो भंगुरता ढलवा लोहा में पाई जाती है, स्टील में पाई जाती है, लेकिन पिटवा लोहा पीटा जाता है लेकिन तब भी टूटता नहीं है। वो उसमें प्रसार होता है, वो फैलता है लेकिन टूटता नहीं है। चुंबकीयता की बात करें तो स्थायी रूप से चुंबक नहीं होते हैं। स्थायी रूप से पिटवा लोहा भी स्थायी रूप से चुंबक नहीं होते हैं, लेकिन जो स्टील है वो स्थायी रूप से चुंबक हो सकते हैं। इसके बाद तो आता है टेम्परिंग की बात। तो टेम्परिंग नहीं होती है ढलवा लोहा में और पिटवा लोहा में टेम्परिंग होती है और स्टील की भी टेम्परिंग की जा सकती है। दोस्तों आज का वीडियो था ये ढलवा लोहा, पिटवा लोहा और स्टील के बारे में। अगर वीडियो पसंद आया हो, थोड़ी सी जानकारी थी, छोटी जानकारी है लेकिन आपके लिए उपयोगी होगी, इसी उम्मीद के साथ अगले वीडियो को बनाने की तैयारी। और सब्सक्राइब करना चाहें तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, मोबाइल आपका है और मर्ज़ी आपकी है, कोई ज़बरदस्ती तो है नहीं। आप अगर करना चाहें, इस तरह के वीडियोस देखना चाहें तो कर लीजिए, नहीं करना है तो बिल्कुल मत कीजिए। कॉपी उठाइए, पेन उठाइए और नोट्स बनाइए और पेपर में अच्छे नंबर लाइए। Thanks for watching and listening man, good luck for your future, thank you and bye bye.